तो चलो वीडियो स्टार्ट करता हूँ तो चलो guys अब मैं आपको point number 1 बताता हूँ तो guys मैं आपको point number 1 में बताता हूँ कि अगर आप कभी भी school apartment आ रहे हो ऐसे वाले जो भी apartment होते हैं यहापे दो बड़े वाले तो मैं आपको इसमें एक trick बताता हूँ जिसमें आप नीचे से ही ऊपर वाले बंदे की position तो पता करी लोगे जैसे कि आप देख सकते हो मुझे footsteps आ रहे हैं तो आप position तो पता करी लोगे और आप यहां से ही उसको knock कर सकते हो जी हाँ मैं आपको करके दिखाता हूँ तो आपको क्या करना है बस यह gate बहर की तरफ खोल लेना है और फिर आपको एक teammate चाहिए होगा अपना और अपनी teammate को आपको gate के सामने की तरफ खड़ा करना है मैं आपको अभी करके दिखाता हूँ कैसे तो guys देख सकते हो आपको अपना teammate को बुलाना है और यहाँ पर इस तरह ऐसे खड़ा कर देना simply तो आप देख सकते हो मैंने कैसे खड़ा कर दे और आपको यहाँ बस ऐसे jump का button दवाना और boom guys आप देख सकते हो मैं यहाँ पर आ चुका हूँ और मैं अभी teammate को उपर float कर रहा हूँ तो आप देख सकते हो मुझे इस बंदे की पूरी position पता चल दिए और मैं हर तरफ देख सकता हूँ और guys आप सोच रोगों कि मेरा sir थोड़ा बाहर जा रहा है तो but guys ऐसा नहीं है उपर वाले बंदे को बिल्कुल पता नहीं है कि मैं उसको देख रहा हूँ उसको बिल्कुल अंदाजा नहीं है और मैं यहां से उसको शूट भी कर सकता हूँ मैं अभी आपको करके दिखाता हूँ तो चलो guys अब मैं आपको point number two में बताता हूँ कि अगर आप कभी भी नोवो आए हो और आप first चुके हो मेरा मतलब अगर यहां पर काभी सारी स्कॉर्ट आई है और आप अकेले बचे हो स्कॉर्ड के और या फिर आपको लगता है bridge camp हो गया होगा तो मैं आपको recommend नहीं मतलब boat लेके जा रहे हो तो make sure आप उस पर डासिया भी carry कर सकते हो जी हाँ guys आप उस पर डासिया carry कर सकते हो जैसा कि आपने देखा मैं simply डासिया इसके ओपर डाल दी इसका क्या फाइदा होगा वो मैं अभी आपको बताता हूँ पहले मैं इस boat पे बैठ जाऊं तो guys इसका क आपको वेहिकल सर्च करने की जरूरत नहीं है यह guys बहुत ही बार यूज होता है मतलब आप समझे जोन आ चुका है और आपकी जोन में health जा रही है और आपको bridge cross करना है बट already bridge पे बंदे है कैम करने तो आप एक डासिया carry कर सकते हो boat पे यह काफी अच्छी मतलब एक strategy है जासिया को carry कर लो boat पे और आप आराम से उसके through चले जाओगे मतलब river के through और आपको वेहिकल धूड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है दूर दूर तक आपके पास already एक वेहिकल होगा और आप यहां से easily जा सकते हो तो यह चीज़ आप ट्राइ कर सकते हो guys अगर आप कभी भी में और आपको लग रहा है कि बंदे bridge camp कर रहे हैं या फिर 100% वापे camp हो रहा है तो यह trick आप यूज़ करो आपकी इससे पूरी squad safe हो सकती है बच सकती है तो यह चीज़ आप जरूर ट्राइ करो तो चलो guys अब मैं आपको point number 3 बताता हूँ तो guys मैं आपको point number 3 में बताता हूँ कि आप कैसे अपनी जो AR है automatic rifles आप उसका कैसे use कर सकते हो bike के उपर जिहां guys आपको पता हूगा कि bike के उपर पहले हम आपको बैट के दिखा दो देख सकते हो मेरी AR नहीं निकल रही है और आपको सिर्फ पता हूगा इस पे स्रिफ SMGs निकलती है बट नहीं guys आप इस पे AR यहां तक की sniper भी use कर सकते हो आपको क्या करना है pen निकालना है get in और AR का बटन एक साथ दबाना और boom guys आप देख सकते हो मेरे हाथ में AR आ चुकी है और guys यह काफी कमाल की trick है आप इसमें बिल्कुल अच्छे से AR यूज कर सकते हो बिल्कुल SMG की तरह आपको लगेगा ही नहीं कि आप bike पे बैठे हो बिल्कुल normal में आप यूज कर सकते हो और आप यहां तक की scoping भी use कर सकते हो इसमें आप देख सकते हो मैंने ADS खोल के shoot कर रहा हूँ तो यह trick आप यूज करते हो जब आपके पस तरिफ vehicle बचा है बाइक और आपको डर लग रहा है कि आगे बंदे होंगे नहीं तो आप अपनी security के लिए इस पे आप AR निकाल सकते या फिर आपने दोस्तों को भी दिखा सकते हो यह trick काफी कमाल किया आपको बस क्या करना है get in का option दबाना है और bike पर जब आप बैठने जा रहे हो get in और AR का option एक साथ दबाना है और make sure आपके पास pen हो तो चलो guys अब मैं आपको point number 4 में बताता हूँ यह जो school की wall है आपने कई बार classic matches खेले होंगे तो आपको बता हुआ कि यहाँ पर कई बार क्या होता है कि बंदे अंदर होते हैं और आप बहार होते हो देख सकते हो यह बंदा अंदर मैं बहार हूँ और आप यहां से sprint करके मतलब jump करके यह sprint करके कुछ भी करके आप अंदर जा नहीं सकते तो मैं अपना ADS खोलना है और अपना camera उपर नीचे करना है और shoot करना है उसी में मैं आपको करके दिखाता हूँ तो देख सकते हो guys मैंने इसको कैसे बाहर से ही knock कर दिया अंदर की तरफ तो यह trick मैंने कैसे यूज़ की आपको wall के close जाना है ADS खोलना है और अपना camera उपर नीचे करते हैं वक्त ही उसको shoot करना है और guys आप wall के पार उसको shoot कर सकते हो जब भी broken walls पर यह काफी काम आने वाली है school में तो आपको काफी काम है तो यह trick आप use कर सकते हो तो चलो guys अब मैं आपको point number 5 बताता हूँ इस बंदे को कैसे आप surprise attack कर सकते हो यह नोवो का सबसे popular squad house है तो आप अगर इसमें एकदम unexpected entry लोगे तो इस बंदे को बिलकुल अंदाजा नहीं होगा तो आपको क्या करना बस यहां पर आया यो तंक्की तंकीस रखी हूँ यह पानी की जो भी है यह आपको यहां पर यहां पर jump करना है और फिर आपको is BCUSकर नहें और फिर बूं गाइज आप देख कि अंदर आगये और आप यहां सेखिली शूट कर सकते हो तो आप देख सकते हो मैनस को कैसे यहां से इजिली शूट कर दिया और या फिर आप उसके अंदर भी एंट्री मार सकते हो यह काफी अच्छी जगा है गाईज अगर कभी भी नोवो में इंटेंस फाइट हो रही है बहुत सारी स्कॉर्ड आईए तो एक नाएक तो यहां पर आती है नोवो की सिटी तो आप यहां पर अगर कोई बंदा है तो आप उसको सरपैसे डेक कर सकते हो तो यह चीज़ आप ट्राइक कर सकते हो जब भी नोवो में फाइट हो रही है तो चलो काईस हमें आपको एक पॉइंट नमर 6 एज़ा बोनस टिप के तौर पर बता देता में तो आपको क्या करना आप स्मोक के थूँ तो नहीं देख सकते हो बट आप क्लोस जाओ गोगा और आप एडियस खोल को देखो गया तो बंदा थोड़ा से वीजिबल हो जाता है यह थोड़ी सी स्मॉझ तिस यहां आपको दे दूँ तो आप ट्राइक कर सकते हो मैं आपको point number one बताता हूँ तो guys मैं आपको point number 1 वे इसको कुछ लोग कहते हैं यहाँ पर इक नई ट्रिक है मैं आपको बताता हूं कि आपको कैसे करने हैं क्या फायदा है काफी कमाल की लिखैख है आपको जहां मैं पांज Kag wore此 तो और guys आपको क्या करना यहाँ पर जाके punch और prone का बटन दबाना है आपको एक बार में नहीं होगा बट एक दो बार ट्राइ करोगे जैसे मेरा भी नहीं हुआ तो आप देख सकते हो अगर आप prone और पंच का बटन दबाऊगे तो आपको अभी क्या करना यहाँ पर अगर आप जा रहे हो यहाँ पर तो आपको जो camera होता right sign तो आप उसको नहीं move कर सकते हो और आप ऐसे move करके आई बटन से चारओ तरफ देख सकते हो और अगर आपको कोई बंदा देखता है तो आप यहाँ से easily खड़े होके उसको मार सकते हो तो अभी मैं wait कर रहा हो तो आप देख सकते हो यहाँ पर एक बंदा आया उसको बिल्कुल अंदाजा नहीं होगा मैं इ तो चलो guys अब मैं आपको point number two बताता हूँ तो guys मैं आपको point number two में बताता हूँ कि अगर आप कभी भी military base वाले breeze से नीचे गिर जाते हो तो मैं आपको बताता हूँ कि आप कुछ लोग क्या गलती करते है most of I guess 70% people यही गलती करते है अगर आप यहाँ पर गिर जाते हो तो मैं प्रोड़ो क्या करते हो यहां से घूमके जाते हो यहाँ चरणने की ट्राय करती हो तो ऑब बार बार नीचे जर जाते हो तो guys आपको मैं बताता हूँ कि यहां से भी चरणा possible है मैं बताता हूँ को कैसे ढूंडना है कर जाता हूं कैसे उसको ढूलना है तो यह जो यहां से लाइन जा रही है आपको जहां पर मैंने अभी फायर किया तो आपको बस क्या करना अपना कैमरा उपर करना है ऐसे और आप देख सकते हो यहां जो थोड़ा सा उठा हुआ पार्ट दिखेगा आपको यह वाला आपको बस इस पर चड़ना है यहां सब्सक्षाइब आपको इस पर चड़ना है देखसे हो में simply उपर आगाए मुझे उपर आने में और अगर यहां पर होता है और अगर यहां पर होता है तो आप उसको ईजिली मार से आपको वहां से रोटेट करके आने की ज़रूरत नहीं तो काईस मैं आपको पॉइंट नमर 3 में एक प्रीजन में एक इतनी कमाल की जगा बताता हूँ अगर आप उस जगर पे चले जाते हो तो आपके पास काफी हाइट आप बहुत दूर तक स्काउट कर सकते हो और बंदों को सरपाइस अटेक भी कर सकते हो इसे आपको बस क्या कर होगे तो आप सीधा नौक हो जाओगे यहां से तो मेक शूर आप यह बात ध्यान रखो बट यह बहुत इजी है इतनी भी हाट ट्रिक नहीं है तो अगर आप सीखे तो एक बार में कर लोगे आपको बस यहां पर आना है गन पीछे रखनी और बस जंप मारनी है और भूम ग जाओगे तो आप देख सकते हो अगर नीचे कोई बंदा भी आ जाता है तो उसको बिल्कुल अंदाजानी होगा कि आप उपर बैठे हो पेड़ पर आप एकदम बिल्कुल हाइड हो जाओगे इसमें आप देख सकते हो मेरा 80% बॉड़ी पार्ट पेड से ढख चुका है बस पेड़ से तच्छों के नीचे आना तो आप देख सकते हो मेरा थोड़ी से हल्थ गई है अगर आप डारेक्ट नीचे कूद होगे तो आप नौक भी हो सकते हो तो मेक शूर आप ये गलती ना करो आप अगर उस पेड़ पर जा चुकिए तो जैसे मैंने जंप की उपर से न टाइम कर सकते हो यहां पे तो गाइस कभी कभी क्या होता अगर आपने प्रीजन में फ्लेर मारी हो तो आपका ड्रॉप कभी वेराउस पर अटक जाता है या फिर कोई बंदा उसके अंदर कैम कर रहा होता है जैसे आप देख सकते हो और मुझे अंदर से अभी फूटस्टे तो देख सकते हो मैंने उसको इसली नॉफ कर दिया तो आप इस ट्रिक का यूज कर सकते हो अगर कोई बंदा अंदर कैम कर रहा उपर से जाके आप उसको सर्पैस अटक दे सकते हो बट गाइस अगर आपका यहां पर कभी ड्रॉप अटक जाता है वेराउस तो काफी मुश् आपको पॉट नॉमर 5 में एक टिप बजाता हूँ डेश मैच की तो आपको यहां पर बाहर कैसे जाना है मैं आपको करके दिखाता हूँ आपको इसके ऊपर आना है और यहां पर पंच और प्रोन करना है और मेक्शुर आप इसको जाधा स्पैम मत करो आपको बस मतलब जिरी हो जाती है आप देखे तो यह बस आप डेसमेच में फं के लिए आ सकते हो वैसे यहां आने का कोई फाइदा नहीं है अगर आप यहां से मारोगे तो आपको कुछ मिलने वाला नहीं है और मेक्शुर गाइस यह जो लाइन दिख रही है यहां से जो कलर फेड हो रहा ह अगर आप इसके बाहर जाओगे तो guys आप सीधा नीचे गिर के नौक हो जाओगे मतलब मर जाओगे तो ये काफी बंदों को नहीं बता है वो बाहर तो आ जाते हैं आप देख सकते हो मैं यहाप आपको दिखा रहा हूँ कि कितनी लिमिट है इसके बाहर जानेगी अब देखो मैं आपको धीरे धीरे साइड बाइ साइड जाके दिखाऊँगा तो आप देख सकते हैं जब तक बंदा अंदर है अब देखो ये नीचे गिर जाएगा तो चलो guys अब मैं आपको point number 6 बताता हूँ और थोड़ी break मार दो तो guys आप देख सकते हो यहाँ पर जो lungs का option होता है जहाँ पर आपकी breathing दिखाई आती है वो मुझे show नहीं हो रहा है इसका मतलब मैं easily पानी के अंदर breathe कर रहा हूँ बट guys आप यहाँ से shoot नहीं कर सकते बट मैं आपको एक trick बताता हूँ जिससे अगर आपके आसपास कोई बंदा स्टेर रहा है swim कर रहा है आप उसको shoot कर सकते हो और आप ज़रा ध्यान देना यह थोड़ी difficult है आप कैसे shoot करो आपको क्या करना है seat change करनी है और fire करना है देखो ऐसे बिक हम आपके